Hello friends, kids special tiffin recipes में आज मैं आपके साथ share करूंगी मूंग दाल और methi ki sukhi sabji, जो इतनी ज़्यादा मज़े की लगती है ना। और देखिए, इस तरह की सब्ज़ी अगर मेरे बच्चे को मैं रोज़ भी tiffin में दे दूं तो वो इसे हर रोज़ खाना पसंद करेगा। जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ आप ये मज़ेदार सी सब्ज़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो प्लीज़ आज का वीडियो एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक, share और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूले। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक चूड़ी इतनी मेथी को तोड़ करके अच्छे से धो करके लिया है और आधा कप इतनी मूंग दाल मैंने यहाँ पर ना एक बाउल में ले लिया। उसे अच्छे से हम पहले वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद ना इसमें हमें थोड़ा पानी डाल करके भीगने के लिए साइड में छोड़ देना है ताकि दाल हमारी जल्दी से गल जाए, पक जाए। इसके बाद हमें एक पेस्ट रेडी करना है। तो इसके लिए एक गड्ढे लहसुन की छील करके मैंने ली है और पांच हरी मिर्चियाँ ली है। तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा। ये पेस्ट हमारा रेडी है। इसके बाद ना कढ़ाई में डाल देंगे दो टेबलस्पून इतना ऑयल। ऑयल हल्का सा गर्म होते ही हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देना है। दो मिनट तक इसे भून लेंगे। देखिए अच्छे से दो मिनट तक भूनने के बाद इसमें अभी ऐड करना है ये धोकर रखी हुई मेथी और इसी के साथ जो मूंग दाल हमने रखी थी भिगो करके वो भी इसमें डाल देंगे। अभी इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक। तो देखिए मैंने एक चम्मच इतना नमक तकरीबन इसमें डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच इतना हल्दी पाउडर डाला है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अभी ना मूंग दाल को पकने के लिए हमें इसमें ऐड करना होगा थोड़ा सा पानी। तो एक कप इतना पानी इसमें डाल दीजिएगा और गैस का फ्लेम लो रखकर इसे लीड से कवर करके पाँच से सात मिनट तक पकने दीजिए। फाइनली फ्रेंड्स सात मिनट के बाद देखिए पानी पूरी तरीके से सूख चुका है। आप देख सकते हैं ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है और हमारी ये methi ki sabji बहुत ही बेहतरीन बनी है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो दाल है मूंग दाल वो भी अच्छे से पकी है। दाल को ओवर कुक मत कीजिए, जिस तरह से पतली दाल बनाने के लिए वगैरह हम मूंग दाल पकाते हैं उस तरह से नहीं पकाना है। हल्की सी कसर इस मूंग दाल में यहाँ पर रहनी चाहिए, तभी यह सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगेगी। तो methi ki sabji यहाँ पर बन करके तैयार है। इसके बाद हम बनाएंगे पराठा यानी चपाती। तो चपाती बनाने के लिए डो मैंने पहले से ही तैयार कर लिया था। इसके बाद थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेकर के इसका एक पेड़ा तैयार कर लेंगे, अंदर से ऑयल लगा लेंगे और इसका पेड़ा इस तरह से बनाना है फ्रेंड्स। देखिएगा एकदम फुला फुला पराठा यानी चपाती किस तरह से बनानी है उसका भी तरीका आप एक बार देख लीजिएगा। इसे बेलना है, ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, बेल करके रेडी है। तो तवे पर इसे गर्मा गर्म अच्छे से सेक लेंगे, नीचे ऊपर से सेक लेना है और ऑयल या बटर घी जो आप लगाना चाहते हैं इसके दोनों साइड से लगा लीजिए। और आप खुद ही देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर ये चपाती हमारी कितनी अच्छे से फूल रही है। एकदम आसान सा तरीका है, आप इस तरह से घर पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बस यहाँ पर हमारी पराठा भी रेडी है यानी चपाती भी रेडी है और methi ki sabji भी रेडी है। तो गर्मा गर्म आप इसे tiffin में बच्चों के दे दीजिए। सच में फ्रेंड्स बहुत ही आसान सी रेसिपी है, लेकिन ये आपके बच्चों को यकीनन पसंद आएगी। आप एक बार प्लीज़ मेरे कहने पर इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। धन्यवाद।